ब्यूरो चीफ निशांत सर्मा भी जुडे वे निशांत भुकम के जटके आज महसूस किये दिल्ली न्सेयर में क्या दिल्ली न्सेयर के बाहर भी जटके महसूस किये गए हैं क्या कुछ पूरी जानकारी आपके पास बड़ी तेजी के साथ जो भूकम के जटके से देखा जाए कि काफी दिनों के बाद इस तरीके के जो भूकम देखने को मिला है और दिल्य एंसियार समेत उत्रा खंड के ईलाके में तमाम इलाकों में कही न कहीं भूकम के जटके देखे जारहे हैं घूकि इतने जो तेजी तिवता देखी जारहे हैं कि екई न इस तरीके की घृतना हो تीति और ऑदpected इस तरीके की घटना हो सकती ते रहे देखे जा रहे हाला कि हमारे साथ जो है बर्जेश श्रीवास्ताव एडिटर हैं सर किस तरीके से देखे जा रहे हैं देखिए सबसे बड़ी बात यह कि जो भूकम की तीबरता है वह अपने आप में उसकी इंटेंसिटी बताती है और जिस तरह से 6.2 तीबरता का जो भूकम पाया यह अपने आप में एक बड़ा जटका है सबसे बड़ी बात यह कि एक बार फिर वो एपी सेंटर नेपाल है और नेपाल में अगर आपके ओल पिछले साल की बात करें तो उस वक्त वहाँ पर 22 ऐसे जटके आये थे हम लोगों ने देखा था कि नेपाल में किस तरीके यही वज़े है कि जैसे जटके सामने आये जिस तरह के से भूकम का चानक जटका लगा तो सारे लोग अपने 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 घरों से बाहर निकल के खास करके जो हाई राइज विल्डिंग्स हैं चूंकि दिल्ली और NCR पूरा हाई राइज इलाका है और यहां पर जिस तरह से अफरात अपरी मज़ गए उसके पीछे की वज़े वही है क्योंकि 6.2 तीबरता का जो भूकम्प है वो अपने आपने उसकी इंटेंसिटी बहुत जादा है और एक बड़ा खत्रा है बार बार दिल्ली और NCR के आसपास के इलाके में जिस तरीके से भूकम्प आ रहे हैं वो किसी बड़े खत्रे का संकेत दे रहे हैं अगर आप इसको समझने कोसिस कीजे कि जो हिमालियन प्लेट है और जो एसियन प्लेट है ये लगातार खास करके नेपाल वो पूरा सेंस्टिव जोन बन चुका है दिल्ली की अगर बात करें दिल्ली NCR के जो पूरा इलाका है हाई ली सिसमोसिक एफेक्टिव जोन है और यहां पर जो भूकम के जटके और ज्यादा खतरनाक इसलिए भी हैं क्योकि यहां पर हाइज बिल्डिंग ने अभी भी हमारे हाँ पर कोई भी उसी उस तरीके के जो बिल्डिंग बाइलाज हैश उसमें जो भूकम रोधी बिल्डिंग है उसकी तादाद महज एक दो फिस्दी है तो ऐसे में एक बड़ा खत्रा है और इसी से जब ये पूरा भूकम के जटके आए और चुकि रह रहे करके तीन बार जटके मैसूस किये गये हैं तो जाहिर तोर पर ये चिंता की बात है और ये क्या प्रकति कोई संकेत दे रही है क्या कोई बड़ी आपदा कोई बिवीशिका कोई आने जा रही है ये अपने आप में बड़ा सवाल है ब्रजे जी सबसे बड़ी बात रहती है कि कई मिनट तक ये भूकम के जटके देखा जाती है अगर जो हम खासका नवड़ा एंस सा होतकता था बिल्कुल देखिए सबसे बड़ी बात है जो जियो साइंटिस्ट हैं जो सिस्मोसिक इसको जो इसको कवर करते हैं या फिर उन्हें अनलाइज करते हैं वो लगातार ये कह रहे हैं कि प्रत्वी के अंदर जो असंतुलन बढ़ रहा है खास करके जो कंक्रीट के जंगल खड़े हो रहे हैं यह अपने आप में इस तरहे के बड़े-बड़े भुकम को दावत दे रहे हैं जमीन के अंदर की जो गत्विधियां अगर आपने अभी देका होगा जो सी मट कि अंदर क्या हुआ और ये अपने आप में एक बेहदी सम्विधन सील है नेपाल पूरा पहाड़ी इलाके बसा हुआ और पहाड़ी इलाकों में जो प्लेटो का movement है वो यू तो rare होता है लेकिन अगर वहाँ से प्लेटो का movement सुरू हो जाता है तो उसकी intensity तेजी के साथ बढ़ती है और अकेले दो साल का अगर 2022 से 2030 को monitor करें तो अब तक 25 से ज्यादा ऐसे भूकम के जटके हैं जो नेपाल जो इसका epic center था या अफगानिस्तान या नेपाल दो बड़े epic center बन करके सामने आए हैं भूकम के और जब जब नेपाल में भूकम के जटके आते हैं उसका सीधे तोर परसर दिली और NCR में होता है और दिली और NCR highly sensitive zone बन चुका है भूकम के लिहां से बड़ी बात यह रहती है कि दिली NCR के साथ साथ उत्राखंड में देखे गए हैं अगर उत्राखंड के हम बात करें इस्टेट की तो कहीं नेपाल के बाद जो उत्राखंड भी कुछ पाढ़ी इलाकों में बसा हुआ है देखे निशान जिस तरीके से उत्राखंड में कई जगे से प्रले आई जो सीमट का हाथसा इससे पहले हम लोगों ने देखा इसके साथ इक ग्लेसियर को पिघलने की बात हम लोग लगातारों करते हैं इन सारी चीजों का सामंजस एक दूसरे के साथ है अगर प्लेटों के बीच में टकराओ होगा तो जमीन के अंदर उथल पुथल होगी उस उथल पुथल का असर आपके जो है चाहे वो ग्लोबल वार्मिंग से जोड़ा हुआ हो या प्रकति के अंदर या प्रकति के बाहर जो असंतुलन उसके साथ होगा भूकंप जो आ रहे हैं खास करके नेपाल जो एपी सेंटर बन रहा तो नेपाल के लिए तो बड़ा खत्रा ही है लेकिन दिल्ली न्सी आर में भी आप महसूस करेंगे आपको इसी वक्त जो है अगर आप इसले